Yes, today we will discuss about Maxwell's first law of electromagnetism. Maxwell का फर्स्ट लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के बारे में हम लोग आज डिस्कस करेंगे, ठीक है, और इसका साथ में इसका प्रूफ भी करा करेंगे। मेन हम लोग का एम ऐसे प्रूफ में ही रहा करेगा, ठीक है, कि Maxwell's first law of electromagnetism जो हुआ करता है उसको कैसे प्रूफ करते हैं, ठीक है। मैक्सवेल्स का जो लॉ है इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में वो काफी ज्यादा एक तरह से व्यापक एक तरह से एप्लीकेशन रहा करता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में या Electrodynamics में या वेव प्रोपेगेशन के बारे में या सैटेलाइट कम्युनिकेशंस वगैरह के बारे में, या जहां भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का बात हो रहा है इसका मतलब उसके आसपास जो है आप Electrodynamics के लॉ लगा सकते हैं, जो कि मैक्सवेल्स के ही लॉ अधिकतर रहा करते हैं और उसी से वो लॉ आपको एक तरह से अलग-अलग रूप में एक तरह से जो है फॉर्म करा करते हैं, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि मैक्सवेल का लॉ जो है एक तरह से काफी यूनिवर्सल रूप से जो है काफी ज्यादा एक तरह से इसका एप्लीकेशन रहा करता है, ठीक है, जिसको आप बोल सकते हैं कि खास करके जो Electrodynamics का जो रूल रहा करते हैं या इलेक्ट्रोडायनेमिक का जो फेनोमेनन रहते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के जो फेनोमेनन रहते हैं, ये चाहे आप, अ, नॉर्मल प्रैक्टिकल रूप से आप कम्युनिकेशन सिस्टम देख लीजिए, चाहे मोबाइल कम्युनिकेशन हो, चाहे इंटरनेट का कम्युनिकेशन हो, चाहे सैटेलाइट का कम्युनिकेशन हो, या और भी किसी तरह का जिसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के रूप में इस्तेमाल हो रहा है, तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं Electrodynamics के लॉ इस्तेमाल हो रहे हैं, इसका मतलब कहीं ना कहीं मैक्सवेल का लॉ ही इस्तेमाल हो रहा है। मैक्सवेल का लॉ जो है Electrodynamics में समझिए कि डोमिनेट करता रहता है, मतलब इसके इर्द गिर्द ही जो है हम लोग अधिकतर बातों को समझ पाते हैं Electrodynamics वाले फेनोमेनन को जो है, ठीक है। तो हम लोग मैक्सवेल्स का चार लॉ पढ़े हुए रहते हैं, ठीक है। मैक्सवेल का अधिकतर जो लॉ फेमस है एक्चुअली वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के लिए ही ज्यादा फेमस रहता है, बाकी इनका कई सारे जगह पे जो है काम किए हुए, ठीक है, कई सारे क्षेत्रों में फिजिक्स के कई सारे सेक्शन में काम किए हुए हैं, ठीक है। लेकिन जो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के सेक्शन में काफी अद्भुत काम किया हुआ है, काफी अमेजिंग काम किया हुआ है, जिसकी वजह से आप देख सकते हैं दिन प्रतिदिन जो है इंटरनेट का क्रांति, कम्युनिकेशंस का क्रांति, आप देखते हैं कि लोग पृथ्वी पर रह करके ही मार्स पे चीजों को भेज देते हैं और यहीं से इसको गाइड करते हैं, कंट्रोल करते हैं। ये सब संभव जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के द्वारा होता है, जिससे हम लोग गाइड कर पाते हैं, सिग्नल्स को भेज पाते हैं और वहां से सिग्नल को हम लोग रख पाते हैं। सिग्नल चाहे फोटोग्राफिक के रूप में हो, चाहे किसी डेटा के रूप में हो, चाहे और भी तरह तरह के रूप में जो है वो इंफॉर्मेशन हो सकते हैं। तो ये जो सिग्नल का जो आदान प्रदान होता रहता है वो कहीं ना कहीं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से होता रहता है। तो समझ सकते हैं कि इसका कितना ज्यादा व्यापक एप्लीकेशन है। दिन प्रतिदिन जैसे जैसे इसका एप्लीकेशन हम लोग देखते हैं काफी पावरफुल इस इक्वेशन का एहसास होता है कि कितना ज्यादा पावरफुल है, ठीक है। तो चूंकि बात आता है इसलिए हम थोड़ा डिस्कस करते हैं सबके बारे में। किसी को लगता होगा कि हमको प्रूफ देखना है, ये सब क्या बोले जा रहे हैं, तो आप भगा के देख सकते हैं। इसमें क्या, क्लास वाले बातें तो है नहीं कि ऑफलाइन वाले में कि जो बोल रहे हैं उसको आपको सुनना है एक्चुअली, लेकिन अच्छे के लिए ही बोला जा रहा है, आपको इंटरेस्ट के लिए। ये सब जो जानकारी दिया जाता है कि आपको इंटरेस्ट है एक्चुअली। सबसे मेन बात होता है कि इस टॉपिक के साथ इंटरेस्ट होना चाहिए, ठीक है। किसी को लगता है कि नहीं हमको जो है प्रूफ देखना है तो आप थोड़ा भगा करके देख लीजिए, आगे जा करके जो है देख सकते हैं, ठीक है।
और कुछ लोग को ये सब टॉपिक अच्छे लगते होंगे, लगते होंगे कि नहीं और भी ज्यादा बात किया जाए, तो एक बैलेंस रखा जाएगा ताकि थोड़ा इंटरेस्ट भी रखा हुआ रहे आपको और कंटेंट भी चलता हुआ रहे, ठीक है। क्योंकि जो लोग इसको देख रहे होंगे यही उम्मीद करके देख रहे होंगे इसका प्रूफ है क्या है एक्चुअली, खास करके जिनका एग्जाम नजदीक आया हो तो पूरी तरह से पागल हुए हुए होंगे, ठीक है। बाकी मैक्सवेल्स लॉ इतना इंपॉर्टेंट है ना कि चाहे आप बीपीएससी में बैठिए, यूपीएससी में बैठिए, चाहे जैम का एग्जाम दीजिए, चाहे गेट का एग्जाम दीजिए, ये कई जगह आपको जो एक तरह से इस्तेमाल होते रहते हैं, ठीक है। आप कोई भी मतलब फिजिक्स से रिलेटेड यदि आप एग्जाम में बैठते हैं, ठीक है, और ग्रेजुएशन लेवल का फिजिक्स है, तो आप जान करके रहिए कि मैक्सवेल्स लॉ के बारे में <coughs> निश्चित रूप से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली आपसे जो है जानकारी मांगेगा, ठीक है। तो चलते हैं हम लोग मैक्सवेल्स फर्स्ट लॉ को प्रूफ करते हैं, ठीक है। तो मैक्सवेल का जो है लॉ पहले मैं आपको थोड़ा <coughs> रिकॉल कर दे रहे हैं, ठीक है। रिकॉल ये कर दे रहे हैं कि मैक्सवेल का जो लॉ है, ठीक है, मैक्सवेल का जो लॉ है actually Maxwell's law of electromagnetism क्या रहते हैं, इसको समराइज यदि आप करते हैं, ठीक है, तो पहला जो लॉ रहा करता है वो del dot D is equal to, तेजी से लिख दे रहे हैं, पहले बताए होंगे, is equal to rho V, यही फर्स्ट लॉ रहता है। और इसी के बारे में हम लोग आज डिस्कशन करेंगे, जो कि प्रूफ करेंगे एक्चुअली जो, ठीक है। और del dot B is equal to क्या होता है, ये जीरो, ठीक है, डेल क्रॉस ई, ठीक है, del cross E is equal to क्या, minus do B by do T, ठीक है, इन टाइम वेरिंग फील्ड। और del cross H is equal to is equal to J C plus do D by do T, do D by do T, जो कि डिस्प्लेसमेंट करंट हुआ करता है। इसके बारे में हम लोग पहले चर्चा कर चुके हैं, ठीक है, जो लोग कंटिन्यूटी में देख रहे होंगे उनको मालूम होगा इसके बारे में हम लोग चर्चा कर चुके हैं, ठीक है, कि मैक्सवेल लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के लिए अलग से जो है इंट्रोडक्टिव रूप से आपको जो है वीडियो डले हुए हैं, आप उसको आराम से देख सकते हैं, ठीक है। अभी हम लोग क्या करने वाले हैं एक्चुअली, अभी एक एक करके प्रूफ करेंगे। मैक्सवेल्स फर्स्ट लॉ प्रूफ करेंगे, सेकंड लॉ प्रूफ करेंगे, थर्ड लॉ प्रूफ करेंगे, फोर्थ लॉ प्रूफ करेंगे, किसका, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का। और बाकी जो लोग पहले पढ़े होंगे थर्मोडायनेमिक्स में भी पढ़े होंगे, ठीक है, लेकिन इंटायरली डिफरेंट रूप है एक्चुअली, ठीक है। वो थर्मोडायनेमिक्स में उतना व्यापक एप्लीकेशन नहीं है, इसका तो बहुत ज्यादा व्यापक एप्लीकेशन है, काफी डिटेल में एक्चुअली इसके एप्लीकेशन रहा करते हैं। इंजीनियरिंग वगैरह में यदि आपका इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग या आपका जो कंप्यूटर साइंस हो, या आप जो कंप्यूटर में तो उतना ज़्यादा नहीं, लेकिन, अ, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग या कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग या इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, इसका काफ़ी ज़्यादा व्यापक इस्तेमाल एक्चुअली रहा करता है, ठीक है। आज जो आप कम्युनिकेशन का क्रांति देख रहे हैं ना एक्चुअली, उसका नींव कहीं ना कहीं जो है वो Maxwell general form actually Maxwell's law of electromagnetism में ही एक्चुअली रखा हुआ है। बल्कि आपको और भी आश्चर्य होगा कि आइंस्टीन कई बार कहा करते थे कि हमारा जो थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी जो इंस्पायर्ड है वो कहीं ना कहीं जो है मैक्सवेल के द्वारा ही इंस्पायर किया हुआ है, या मैक्सवेल्स लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म से ही वो प्रभावित है एक्चुअली। तो आप समझ सकते हैं कितना व्यापक एक्चुअली एप्लीकेशन है, ठीक है। जितना पढ़िएगा ना इसको उतना ही ज्यादा इसका डेप्थ मिलेगा एक्चुअली। कहते हैं ना कि समुद्र में एक बार कूद जाने के बाद उसका गहराई और उसका जो है विस्तार मालूम चलता है। ऐसे देखने में तो आपको कुछ ही दूर में दिखेगा, लेकिन जाने के बाद उसमें जो है व्यापकता नजर आना स्टार्ट होता है, ठीक है। तो ये तो इक्वेशन है। अब एक एक करके हम लोग बारी बारी प्रूफ करेंगे, उसके बाद आगे हम लोग जो है इसका क्या करेंगे, आगे हम लोग फिर इसको एप्लीकेशन देखेंगे, लेकिन अभी फिलहाल में तो हम लोग इसका प्रूफ देखने वाले हैं, ठीक है।
तो प्रूफ, ठीक है, प्रूफ किसका, फर्स्ट लॉ का, मतलब हम लोग प्रूफ करने वाले हैं del dot D is equal to rho V, जहां पे डी क्या है, इलेक्ट्रिक डिस्प्लेसमेंट वेक्टर एक्चुअली है, रो क्या है, वो चार्ज डेंसिटी है, कुछ नहीं बोला हुआ है तो वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी आप उसको ले सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका जो है वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी एक्चुअली है, ठीक है। तो del dot D is equal to ये आपका क्या हो गया, रो वी, ठीक है, जो कि वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी होता है। यदि सरफेस पे चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होगा तो सरफेस चार्ज डेंसिटी आएगा, यदि लीनियर पे होगा तो लीनियर होगा, कुछ नहीं बोला हुआ है तो थ्री डायमेंशनली रूप से हम लोग कंसीडर किए हुए रहते हैं। तो डी वेक्टर जो है इलेक्ट्रिक डिस्प्लेसमेंट वेक्टर रहा करता है। तभी फिलहाल में हम लोग इसी के बारे में प्रूफ करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। देखिए अब इसमें आपको एक जानकारी आपको पहले से रहना चाहिए, ठीक है, ये रहना चाहिए, वरना इसका भी अलग से जो है क्लास जो है लगा हुआ रहेगा, इसका भी अलग से जो है डिस्कशन लगा हुआ होगा, ठीक है। Gauss law इन डाइलेक्ट्रिक क्या होता है, Gauss law आप जानते हैं नॉर्मल रूप में, डाइलेक्ट्रिक में Gauss law क्या हुआ करता है, थोड़ा सा चेंजिंग रहता है, उसको हम लोग ये प्रयोग कर रहे हैं। कभी इसका डिस्कशन डिटेल में जो है कभी जहां पे करेंगे, कभी Gauss law के बारे में बात या कभी जो है डाइलेक्ट्रिक के बारे में बात, तो वहां पे बात होगा, ठीक है। तो from Gauss law of Gauss law of Gauss law of electromagnetism या Gauss law of electrostat electrostat in dielectric, ध्यान देना है डाइलेक्ट्रिक में, ठीक है, डाइलेक्ट्रिक में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन रहता है, आप जो पढ़े हुए हैं ना पहले से उसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन रहता है डाइलेक्ट्रिक वाले में। उसमें क्या होता है, E dot D S, closed integration of E dot D S, ठीक है, नॉर्मल रूप में आप क्या लिख देते हैं, ठीक है, ई डॉट डी एस जो आप लिखा करते थे नॉर्मल रूप में आप जो है उसको चार्ज के बराबर जो है एक तरह से जो है उसको रख दिया करते थे, ठीक है, चार्ज और डिवाइडेड बाई एप्सिलॉन not, ठीक है। यहाँ पे जो चार्ज रहा करेगा डाइलेक्ट्रिक के केस में ले रहे हैं तो यहाँ पे वन बाई एप्सिलॉन not तो रहेगा ही, ये जो बाई एप्सिलॉन not रहा करता है, ठीक है, साथ में जो है चार्ज जो रहा करेगा डाइलेक्ट्रिक वाले में उसको हम लोग जो है रो और माइनस ये रो और इसको जो है पी बोलते हैं, जो कि पोलराइजेशन चार्ज डेंसिटी हुआ करता है इंटू डीवी, ठीक है। ये रो डीवी जो लिखा हुआ है ये क्या लिखा हुआ है, चार्ज डेंसिटी और इंटू वॉल्यूम टर्म लिखा हुआ है, इसका मतलब चार्ज लिखा हुआ है, तो charge divided by epsilon naught लिखा हुआ है, जिससे पहले से पहचानते होंगे। लेकिन डाइलेक्ट्रिक में जो है, डाइलेक्ट्रिक कोई मीडियम एक्चुअली रहा करता है, डाइलेक्ट्रिक में जो चार्ज रहा करता है एक्सटर्नल फील्ड के प्रेजेंस में यदि आप इसको रखते हैं तो जो चार्ज एक्चुअली रहा करता है वो दो तरह का चार्ज एक्चुअली आया करेगा। वो दो तरह का जो चार्ज रहा करता है वो चार्ज आपको फ्री चार्ज रहा करता है और पोलराइजेशन चार्ज रहा करता है। जो फ्री चार्ज है उसको हम लोग रो से डिनोट किए हुए हैं, ठीक है, और जो पोलराइजेशन चार्ज रहा करता है उसको रो पी से डिनोट किए हुए हैं। पोलराइजेशन चार्ज क्या होता है इसके बारे में डाइलेक्ट्रिक वाले सेक्शन में डिस्कस करेंगे हम लोग, डाइलेक्ट्रिक जब डिटेल में पढ़ेंगे तो वहां जानकारी लेंगे, ठीक है। तो पोलराइजेशन डाइलेक्ट्रिक समझिए कि जो डाइलेक्ट्रिक में जो चार्ज होते हैं ना दो तरह का रहता है, एक फ्री चार्ज रहा करते हैं, दूसरा जो है पोलराइजिंग चार्ज रहा करता है, ठीक है। वो पोलराइजेशन चार्ज जो रहा करता है उसको माइनस डाइवर्जेंस ऑफ पी से आप उसको जो है दे सकते हैं, ठीक है।
तो ये चार्ज लिखा हुआ है डिवाइडेड बाई एप्सिलॉन not, ठीक है। बस डायइलेक्ट्रिक के केस में जो है सही सुटेबल रूप से चार्ज को दिया गया है। तो ये क्या लिखा हुआ है, closed integration of E dot D S is equal to volume charge density, ठीक है। वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी, एक मिनट, ये प्लस होगा एक्चुअली, माइनस नहीं, ये आपको जो है ये प्लस एक्चुअली रहा करते हैं, ठीक है। दोनों चार्ज लिया करेंगे, rho free charge plus polarisation charge, ये प्लस में एक्चुअली रहेंगे, ठीक है। दोनों चार्ज कंसिडर किया हुआ है ना, ठीक है। तो बाई एप्सिलॉन not. अब हम लोग जो है, ठीक है, ये जानकारी रखना होगा कि रोपी जो हुआ करता है, जो कि पोलराइजेशन चार्ज जो है, ये पोलराइजेशन चार्ज रहते हैं, इसको पोलराइजेशन चार्ज डेंसिटी बोला करते हैं। Polarisation charge density, charge density ये जो रहा करते हैं, ठीक है, ये बराबर हुआ करता है minus divergence of polarisation vector actually रहा करता है। ये क्या होता है जानते होंगे तो बहुत अच्छी बात है, डायइलेक्ट्रिक पढ़े होंगे तो जानते होंगे, ठीक है, नहीं तो डायइलेक्ट्रिक जब देखिएगा उसका सेक्शन में जो है तो उसमें बताया हुआ रहेगा, डिस्कशन रहेगा डायइलेक्ट्रिक्स में जो है, ठीक है, Gauss law कैसे लगाया करते हैं, सिंपल बात है एक्चुअली, जानते होंगे तो बहुत अच्छी बात है, वरना आप थोड़ा पल के लिए ध्यान में रखते हैं इस तरह से जो है, वरना आप उस सेक्शन में डायइलेक्ट्रिक वाले में जाकर के देख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका हो गया, तो ये इसमें ये आपका चार्ज, फ्री चार्ज और ये पोलराइजेशन चार्ज डेंसिटी, ठीक है, तो हम लोग लिखे हुए हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं इसको जो है, ठीक है, यही Gauss law in dielectric actually रहा करता है। अब इसको लेकर के हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है, तो इसको लेकर आगे बढ़ेंगे तो इसको आप एप्सिलॉन not को इधर फेंक दीजिए, इधर फेंकेगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा इसके साथ, एप्सिलॉन not closed integration, ऐसा सिंबल जो है क्लोज्ड इंटीग्रेशन के साथ रहा करता है, E dot D S is equal to ये क्या होंगे आपका जो है, ये रो जो कि आपका फ्री चार्ज और ये पोलराइजेशन चार्ज डेंसिटी और इंटू डीवी। तो ये चार्ज ही लिखा हुआ है, चार्ज डेंसिटी को आप वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, क्या दे देगा, वो चार्ज दे देगा। ये टोटल चार्ज लिखा हुआ है actually in the case of dielectric, okay. अब इसको जो एप्सिलॉन not को जो है आप किससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, अंदर की ओर लेके चले जाइए, इंटीग्रेशन का कांस्टेंट का है इसलिए, ठीक है, इसको आप अंदर की ओर लेके चले जाइए, तो epsilon naught E dot DS, ठीक है, डीएस, ठीक, और इक्वल टू ये आपका रो डीवी, इसको अलग कर दीजिए, प्लस ये रो पी और ये डीवी, ठीक है, ये फ्री चार्ज डेंसिटी वाला सेक्शन और ये वाला जो है पोलराइजेशन चार्ज डेंसिटी वाला सेक्शन, क्लियर है ना। अब हम लोग जो है इसको क्या लिखे थे, minus divergence of P vector, जो रो पी होता है वो minus divergence of P vector कैसे होता है, ये अगला सवाल हो सकता है आपका जो, ठीक है, जो कि डायइलेक्ट्रिक वाले सेक्शन में हम लोग देख चुके रहेंगे या देखे होंगे आप उसको, वरना आप उस डायइलेक्ट्रिक वाले सेक्शन में देख सकते हैं, ठीक है। ऐसे भी कोई चीज का प्रूफ आप पढ़ते भी हैं तो उसका रिजल्ट ध्यान में रखते हैं ना, ठीक है, उसके बाद उसको इस्तेमाल करते हैं एक्चुअली। जैसे मान लीजिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर कैसे होता है, ये एक अलग मैटर है, लेकिन आप ध्यान में रखते हैं। साइन थीटा का डिफरेंशिएशन कॉस थीटा होता है, कैसे होता है, ये एक अलग सवाल है, हो जाने के बाद आप उसको ध्यान में रखते हैं। वैसे ही जो है इसका प्रूफ जब पढ़िएगा भी नहीं तो ऐसे भी आपको ध्यान में रखना होगा, और ध्यान में होगा यदि पढ़े होंगे डायइलेक्ट्रिक तो, ठीक है। तो ये आपका हो गया।
इसके बाद जो है इसमें आप पुट कर दीजिए उस वाले को जो है, किस वाले को, जो हम लोग अभी रखे थे, ठीक है, epsilon naught E vector dot D S, ठीक है, सिंपल सा डेरिवेशन है, integration of rho D V plus इसको क्या लिख सकते हैं, minus divergence of P vector, ठीक है। वेक्टर कैलकुलस का जानकारी बेसिक रूप में आपको रहना चाहिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म को हायर लेवल पे पढ़ने के लिए। बेसिक रूप से वेक्टर कैलकुलस का जानकारी और बेसिक रूप से इंटीग्रेशन का तो रहता ही है और डिफरेंशिएशन का, ठीक है। वेक्टर कैलकुलस का भी जानकारी रहना चाहिए कि डाइवर्जेंस क्या होता है, कर्ल क्या होता है, ये सब चीज के बारे में, क्योंकि इसका स्टेटमेंट ही उसी तरह से लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये आपका हो गया, ठीक। अब इसके बाद जो हम लोग इसको डाइवर्जेंस ऑफ पी वेक्टर, ठीक है, और सॉरी इसको लिखे ना, तो इसको आप इसके जगह पे लिखे ना, रोपी की जगह पे, तो डीवी आप इसको करके लिखिएगा। अब आप इसको जो है रोपी की जगह पे हम लोग minus divergence of P vector लिखें, ठीक है। अब जो है इसको डाइवर्जेंस ऑफ पी वेक्टर, इसको आप जो है पहले आप उसको वहीं रहने दीजिए। अब यहाँ पे जो हम लोग गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम लगाएंगे, using Gauss divergence theorem. Gauss divergence theorem जो है मैथमेटिक्स का थ्योरम है, जो आपको क्या करता है, वो किसी वेक्टर फंक्शन को जो है, किसी वेक्टर फंक्शन का क्लोज सरफेस इंटीग्रेशन को वॉल्यूम इंटीग्रेशन में कैसे बदला जाता है, इसका जानकारी देता है, जो कि मैथमेटिकल फिजिक्स वाले सेक्शन में आपको जो है ये मिला करेगा, ठीक है। Gauss divergence theorem, Gauss divergence theorem ये आपको मैथमेटिक्स का थ्योरम होता है, जो कि वेक्टर कैलकुलस में आप पढ़ते हैं इसके बारे में। ये क्या करता है सिंपली रूप से, ये सिंपली रूप से जानकारी देता है कोई भी फंक्शन, वेक्टर फंक्शन रहना चाहिए, कोई भी वेक्टर फंक्शन का क्लोज्ड इंटीग्रेशन, सरफेस इंटीग्रेशन जो है वो वॉल्यूम इंटीग्रेशन में बदल जाएगा, ठीक है। सरफेस को जब क्लोज करते हैं तो वॉल्यूम में बदलता है। कोई पेपर है, सरफेस है, उसको इनक्लोज करिएगा तो क्या होगा, रोल होकर के सिलेंडर में बदलेगा, तो एक वॉल्यूम ऑक्यूपाई करने लगेगा, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि कोई भी वेक्टर फंक्शन का क्लोज सरफेस इंटीग्रेशन को आप बदल सकते हैं, ठीक है, उसके वॉल्यूम इंटीग्रेशन में इस रूल से जो एक्चुअली, ठीक है, इस रूल से, ठीक। तो आप देखिए ये वाला जो आपका है ये टर्म इसी तरह का है ना, एक वेक्टर टर्म है और उसका क्लोज सरफेस इंटीग्रल है, तो इसके वॉल्यूम इंटीग्रेशन में बदल सकते हैं, ठीक है, इस रास्ते से जो है, ठीक है, इस रास्ते से, इसका मतलब इसको आप इससे लिख सकते हैं एप्सिलॉन not, और इसको क्या लिखिएगा एप्सिलॉन not, इसको जो है पूरी तरह से इस टर्म को ही ले लीजिए, ये पूरा टर्म जो है ना, ये पूरा का पूरा वेक्टर यही वाला है ना, तो डेल डॉट, ठीक है, del dot epsilon naught E vector, ठीक है, एक ही बार ले लीजिए, ये आपका जो वेक्टर है और ये डीवी, ये क्या कर लिया एक्चुअली जो इसको डीवी, एक, एक मिनट जो है इसको थोड़ा सा यहाँ पे क्लोज सरफेस इंटीग्रेशन नहीं लिखेंगे, इसको जो है हम लोग ये क्लोज नहीं रहा करता, ठीक है, जस्ट ए मिनट, ये क्लोज नहीं रहा करेगा, ठीक है, ये वॉल्यूम इंटीग्रेशन है ना, तो ये वॉल्यूम इंटीग्रेशन जस्ट होगा, इसको हम लोग बदले, किस रूल के तहत? इस रूल के तहत। कोई भी वेक्टर फंक्शन है, ठीक है, ये वेक्टर फंक्शन है, इसका क्लोज सरफेस इंटीग्रल उसके डाइवर्जेंस ऑफ वॉल्यूम इंटीग्रल के साथ रिप्लेस कर सकते हैं। मतलब सरफेस इंटीग्रल को वॉल्यूम इंटीग्रल या वॉल्यूम इंटीग्रल को सरफेस इंटीग्रल में बदलने का ये तरीका देता है। कौन? गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम। तो इसमें लगाएं तो आप इस तरह से इसको लिख सकते हैं। वॉल्यूम को इनक्लोज नहीं करते हैं, ठीक है, वॉल्यूम इनक्लोज नहीं होगा, सरफेस इनक्लोज होता है। लाइन इनक्लोज होगा सरफेस बनाएगा, सरफेस इनक्लोज होगा वॉल्यूम बनाएगा, और वॉल्यूम इनक्लोज नहीं हुआ करता है, ठीक है। तो ये आपका हो गया, इसको हम लोग कन्वर्ट कर दिए इसमें इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, ये रो डीवी और प्लस ये क्या माइनस डाइवर्जेंस का सिंबल रख दीजिए डेल डॉट पी वेक्टर, ये पी वेक्टर है, ठीक है, और डीवी, ठीक। वो रूल बता दिए थे कि गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम के तहत हम लोग इसको लिखे हैं एक्चुअली जो है, ठीक है। अब हम लोग जो है आगे बढ़ते हैं, ठीक है, पूरा कोशिश कर रहे हैं चीजों को समझाने के लिए, इसलिए कोई लोग जानते होंगे तो उनको लग रहा होगा कि इस बात को रिपीट कर रहे हैं, ठीक है, रिपीट इसलिए कर रहे हैं ताकि आपके दिमाग में पूरी अच्छी तरह से सेटल कर जाए बातें। और कुछ लोग जो नया रहते हो तो उनको तो चाहिए ही होता है रिपीटेशन, तभी उनको समझ में आएगा। और प्रिविजन करते हैं, क्यों करते हैं? रिपीटेशन से चीजें ज्यादा क्लियर होता है, इसलिए हमारा पूरा कोशिश रहता है, हम भी सेटिस्फाई होना चाहते हैं कि चीजें आपको समझ में आ रहा है। कोई पहले से जानते होंगे तो एक अलग मैटर है, ठीक है, लेकिन जो नहीं जानते होंगे उनको ये चीजें जो है पूरा क्लियर हो जाता है। और अपनी तरफ से हम पूरा कोशिश करते हैं कि बातें क्लियर हो, इसलिए एक दो बार हम लोग रिपीट करते हैं, नया बात जहां पे आता है वहां पे, ठीक है। उसके बाद हम लोग जो है यहाँ से ये देख सकते हैं कि वॉल्यूम वाला इंटीग्रेशन, ये भी वॉल्यूम वाला इंटीग्रेशन, डाइवर्जेंस, डाइवर्जेंस एक फैमिली का, इसको इधर लेके चले आइए। तो this implies, just minute, this implies क्या, इसको आप इधर लेके आइए तो ये माइनस में था ना तो प्लस में हो जाएगा, एप्सिलॉन not ई, ठीक है, डीवी और प्लस, प्लस क्योंकि माइनस में है ना तो इधर आएगा तो प्लस में आएगा, तो ये डेल डॉट पी वेक्टर जो कि पोलराइजेशन वेक्टर रहा करता है, डीवी इज इक्वल टू क्या, ये rho dV, rho dV charge लिखा हुआ रहता है, ये फ्री चार्ज लिखा हुआ है एक्चुअली, जो फ्री चार्ज जो कि फ्रीली रूप से मूव कर सकता है, ऐसा नहीं मुफ्त वाला चार्ज। अब आप ये डीवी फैमिली का एक साथ इसको ले लीजिए, एक साथ रख लीजिएगा तो क्या हो जाएगा, ये डेल डॉट एक साथ रख लीजिएगा तो epsilon naught E vector plus P vector, ठीक है, और ये volume integration is equal to rho dV. जहां मन तहां डॉट वगैरह नहीं लगा देते हैं, क्योंकि डॉट प्रोडक्ट वगैरह का अपना मीनिंग रहा करता है, डाइवर्जेंस का अपना मीनिंग रहा करता है, ऐसा नहीं कि यहाँ डॉट लगा दीजिएगा, वॉल्यूम वेक्टर नहीं होता है ना, इसलिए आप यहाँ पे डॉट वगैरह नहीं लगाया करते हैं, ठीक है, वरना मीनिंग ही चेंज हो जाएगा। यहाँ का डॉट का मतलब कुछ और है, यहाँ पे ऐसा भी नहीं कि क्रॉस कर दीजिए, गुना रखा हुआ है, डॉट का अलग मतलब होता है, क्रॉस का अलग मतलब होता है, ठीक है। डॉट रखिएगा डाइवर्जेंस पढ़ाएगा, क्रॉस कर दीजिएगा कर्ल पढ़ाएगा, और दोनों का अलग फंक्शन मैथमेटिकली रूप से हुआ करता है, ठीक है।
तो ये रखें। अब जो है डायलेक्ट्रिक वाला सेक्शन का जो हम लोग बात कर रहे हैं, तो डायलेक्ट्रिक वाले में आप पढ़े होंगे या पढ़िएगा या आगे हम पढ़ाएँगे तो उसमें आप देखिएगा। Epsilon naught E vector plus P vector, ठीक है, सिंस ये रिजल्ट होता है, बहुत फेमस रिजल्ट होता है डायलेक्ट्रिक में, epsilon naught E vector plus P vector is equal to D vector हुआ करता है डायलेक्ट्रिक में एक्चुअली जो है, ठीक है। और नॉर्मल एयर में जब करते हैं ना तो ये पी वेक्टर नहीं होता, तो D vector is equal to epsilon naught E हो जाता है, ठीक है। लेकिन डायलेक्ट्रिक के केस में ये epsilon naught E vector plus P vector is equal to D vector होता है। और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी रहता है डायलेक्ट्रिक में कि ई वेक्टर, पी वेक्टर और डी वेक्टर में क्या रिलेशन होता है, ये जानकारी देने के लिए माँगता है, ठीक है। तो कुछ कुछ बातें डायलेक्ट्रिक आपको पता रहना चाहिए। आप हायर लेवल पे पढ़ाई कर रहे हैं ना, कई सारे टॉपिक का मिक्सिंग एक्चुअली हुआ करेगा। अब कैसे देखिए, कभी इंटीग्रेशन का बात, कभी डाइवर्जेंस का बात, कभी गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम लग रहा है, तो हायर सेक्शन में आपका चीजें चेन बाई चेन जुटा हुआ रहता है ना, एक्चुअली पीछे का बातें तो जुटे गए, ठीक है। तो ये आपका हो गया। अब उसके बाद जो है हम लोग इसी बात को यहाँ पे प्रयोग में ले आएँगे, ठीक है। तो प्रयोग में जब ले आएँगे तो इसको क्या लिखेंगे, del dot D vector in place of this term, ठीक है, we will write D vector which is electric displacement vector, या इसको हम लोग इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी वेक्टर भी बोला करते हैं, ठीक है। तो ये आपका जो है, आ, इसको हम लोग जो लिखेंगे, इसको dv is equal to ये आपका क्या हो गया, रो डीवी, ठीक है। अब दोनों तरफ वॉल्यूम इंटीग्रेशन है, आप यदि एंटी इंटीग्रेशन ले लीजिएगा तो आप इसको जो है इक्वेट कर सकते हैं। क्या इक्वेट कर सकते हैं, जो अंदर में टर्म है उसको आप इक्वेट कर सकते हैं। आप एंटी इंटीग्रेशन रखिएगा तो आप ये अंदर दोनों वॉल्यूम इंटीग्रेशन है ना, तो इसका मतलब आप del dot D vector is equal to क्या लिख सकते हैं, रो लिख सकते हैं। और ये रो जो होता है ये वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी होता है, ठीक है। ये रो जो है इसको हम लोग रो भी करके लिख सकते हैं। ये वाला जो है वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी होता है, इसलिए इसको हम लोग सिंबॉलिक रूप से यहाँ नीचे वी लिख सकते हैं, मतलब वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी है, ठीक है। वॉल्यूम के साथ इंटीग्रेशन किए थे ना तो वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी आएगा। तो यही जो इक्वेशन है इसको हम लोग फेमसली रूप से जो है मैक्सवेल्स क्या बोलते हैं, Maxwell's first law of electromagnetism, first law of electromagnetism, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, ठीक है, जो कि एक तरह से इससे आप Gauss law ऑफ इलेक्ट्रोस्टैट को भी सामने लेकर के आ सकते हैं, ठीक है। इसको इन इंटीग्रल फॉर्म, ये तो वेक्टर के फॉर्म में एक्चुअली है, ठीक है, आ, वे, आ, कैल-, वेक्टर कैलकुलस के फॉर्म में, मतलब डाइवर्जेंस के फॉर्म में, इन इंटीग्रल फॉर्म, यदि इंटीग्रल फॉर्म में यदि लिखना स्टार्ट करिएगा, इन इंटीग्रल फॉर्म, ठीक है, इंटीग्रल फॉर्म में क्या होगा, ये D dot close surface of D dot D S integration of is equal to क्या, चार्ज आया करता है, is equal to charge. इस चार्ज को आप चाहिएगा तो आप ऐसे लिख सकते हैं रो डी वी करके जो है, ठीक है। तो ये इंटीग्रल फॉर्म एक्चुअली हुआ, और ये जो है वेक्टर कैलकुलस फॉर्म, या आप इसको बोल सकते हैं डाइवर्जेंस फॉर्म एक्चुअली हुआ, और इसी के रूप में हम लोग Maxwell's first law of electromagnetism को जानते हैं, जिसको पढ़ कैसे सकते हैं, divergence of electric displacement vector, ठीक है, is equal to volume charge density, ठीक है, is equal to volume charge density present in that region, ठीक है।
तो ये आपका हुआ, तो इसको आप पढ़ भी सकते हैं। कैसे स्टेटमेंट बताएं हम अभी कि divergence of electric displacement vector in any region about a point is equal to volume charge density present at that point in that region, ठीक है, ये आपका हो गया। इसके हिसाब से पढ़िएगा तो closed surface integration, closed surface integration of electric displacement vector is equal to amount of charge present in that region. इस तरह से आप इसको जो है करके लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका हुआ, तो यही Maxwell's first law of electromagnetism है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको चीजें आसानी से अच्छी तरह से समझ में आता गया होगा। एक बार हम स्क्रॉल कर दे रहे हैं ताकि आप इसका स्क्रीनशॉट भी आप लेकर के रख सकते हैं, ठीक है। बाकी तो हम साथ में जब करते रह रहे थे तो नोट कर सकते हैं, वरना पीछे रिपीट करके आप जो है सुन भी सकते हैं, क्योंकि इस वाले में तो आपके पास ऑप्शन रहता है पीछे करके आगे करके जैसे हुआ, स्पीड बढ़ा करके जैसे हुआ आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। तो यही हुआ, ठीक है। काफ़ी खूबसूरत सा लॉ एक्चुअली है, काफ़ी अच्छी तरह से डिराइव हुआ भी, ठीक। तो इस तरह से आप जो है एक एक करके स्टेप को जो है फॉलो किया हुआ है, सिंपल सा स्टेप है, ठीक है। डायइलेक्ट्रिक के केस में हम लोग Gauss law को लगाए, उसके बाद हम लोग जो है जो पोलराइजेशन चार्ज डेंसिटी होता है उसका हम लोग एक्सप्रेशन रखें minus divergence of P vector, और उसके बाद जो है हम लोग क्या किए, उसके बाद हम लोग जो है कुछ सिंपल मैथमेटिकल प्रोसीजर को हम लोग फॉलो किए, ठीक है। उसके बाद गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम लगाते हुए हम लोग इस वाले गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम को लगाए, और उसके बाद हम लोग क्या किए, उसके बाद जो हम लोग एक सिंपल सा और भी जो रिजल्ट है डायइलेक्ट्रिक का उसको इस्तेमाल किए, और उसके बाद हम लोग अपने कंक्लूजन के पास पहुंच गए, जिसको वेल नोन या फेमसली रूप से जो है Maxwell's first law of electromagnetism बोला जाता है, ठीक है। इसका एप्लीकेशंस वगैरह के बारे में भी हम लोग बात करेंगे। अभी मेन काम था Maxwell's first law of electromagnetism से इंट्रोड्यूस कर देना और इसका प्रूफ देना। एक्चुअली काफी इंपॉर्टेंट रहता है ये क्वेश्चन जो है, ठीक है। कई बार यूनिवर्सिटी वगैरह में आपसे पूछेगा स्टेट एंड प्रूफ, कई सारे अच्छे एग्जाम में भी पूछा करता है, ठीक है। आप बीपीएससी यूपीएससी वगैरह में भी आपको पूछा करता है, या जहां सब्जेक्टिव एग्जाम है वहां पे आपको इसका प्रूफ भी पूछेगा। और जहां पे ऑब्जेक्टिव एग्जाम रहते हैं, जो कि कई सारे अच्छे एग्जाम, जैसे आपका जो है जैम का एग्जाम हुआ करता है, आपका गेट का एग्जाम हो गया, आपका और भी तरह तरह के एग्जाम वगैरह जो रहा करते हैं, जो कि आप नॉर्मली जो है ऑब्जेक्टिव लेवल पे देते हो, उसमें मैक्सवेल्स लॉ का तो कभी कभी डायरेक्ट ही पूछ देता है, इसमें से कौन सा मैक्सवेल लॉ, कई बार जो उसका एप्लीकेशन दिया हुआ रहता है उस पर न्यूमेरिकल सेट किया हुआ रहता है, ठीक है। तो उसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद। अच्छा से पढ़ाई करते रहिए एक्चुअली जो है, और फिजिक्स में आपका काफ़ी इंटरेस्ट होता रहेगा, डेरिवेशन में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट आ जाएगा आपको जो है, ठीक है। आप वीडियो को जो है देखते रहते हैं, साथ में जो इसको शेयर भी करते रहते हैं ताकि दूसरे लोग को भी ये काम आता रहे, और आप जो है कम से कम फीडबैक ज़रूर देते हैं, इतना तो कर ही सकते हैं। हम इतना देर तक आपसे जो है बात करते रहते हैं, लिखते रहते हैं, आपको तो थोड़ा सा जो है टाइप करना है एक्चुअली, तो कमेंट जरूर करते हैं। आप अपना जानकारी रखते हैं, वीडियो कैसे लगे, टॉपिक कितना क्लियर हुआ है, आगे क्या चाहते हैं, ये सब जो मर्जी है आप जानकारी रख सकते हैं सब शब्दों में एक्चुअली, ठीक है। यहीं पर आने दे रहे, तो नेक्स्ट में हम लोग मिलेंगे जिसमें प्रूफ करेंगे सेकंड लॉ के बारे में, थर्ड लॉ के बारे में, फोर्थ लॉ के।